अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमने करना है वो हमने Heat equation का सोल्यूशन पढ़ना है और कहते हैं Separation of variable method से। इससे पिछले लेक्चर में हमने कहते हैं separation of variable method use किया था wave equation का कहते हैं सॉल्यूशन फाइंड आउट करने के लिए, या फिर vibrating string problem को सॉल्व करने के लिए हमने separation of variable method use किया था। और उससे पिछले लेक्चर में हमने कहते हैं separation of variable method simple equations के लिए भी हमने सिंपल PDEs के लिए भी हमने कहते हैं फाइंड आउट करके दिखाया था। अच्छा, आज जो हम Heat equation के लिए हम पढ़ेंगे कि Heat equation का जो सोल्यूशन है वो हम कैसे निकाल सकते हैं Separation of variable method से। इसको जो है मैं आपको कहते हैं एग्जांपल से कहते हैं आपको एक्सप्लेन करूँगी ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाए। चलो जी, एक मैंने Heat equation लिख दी है, ठीक है ना। वो क्या है कि u का first derivative with respect to t as equals to alpha square into u का second derivative with respect to x, ठीक है ना, u का double double derivative with respect to x, ठीक है। और कंडीशंस आपके पास क्या है कि x जो है वो जीरो और वन के दरमियान है और t जो है वो जीरो इन्फिनिटी के दरमियान है, ठीक है ना। अच्छा, अब मैं बाउंड्री कंडीशंस भी इधर कहते हैं इस क्वेश्चन में डिफाइंड है, और बाउंड्री कंडीशंस आपके पास क्या है कि u of zero comma t is equals to zero and u of one comma t is equals to zero, ये आपके पास बाउंड्री कंडीशंस है। अच्छा, अब इधर जो है आपके पास कहते हैं जो जितना मैंने ब्लैक में पोर्शन लिखा है यही आपके पास क्वेश्चन है। अगर आपके पास सिर्फ यही क्वेश्चन है और इधर आपके पास कोई इनिशियल कंडीशन गिवन नहीं है तो हम जो है खुद से कहते हैं इनिशियल कंडीशंस कहते हैं सपोज करेंगे आगे क्वेश्चन में, तो वो जो इनिशियल कंडीशन हम सपोज करेंगे वो मैंने इधर पहले से लिख दिया ताकि कहते हैं मैं आपको वहाँ पर बताऊँ कि ये इनिशियल कंडीशन है तो आप कंफ्यूज ना हो। तो इनिशियल कंडीशन मैंने क्या ली कि u of x comma zero is equals to किसी भी फंक्शन ऑफ एक्स के इक्वल है, ठीक है ना, फाई ऑफ एक्स के इक्वल है। चलो जी, अब इसके सोल्यूशन की तरफ जाते हैं। वही सारे कहते स्टेप्स हैं जो कि हमने कहते हैं wave equation को सॉल्व करने के लिए किए थे, ठीक है ना, या फिर एक सिंपल PDE को कहते हैं Separation of variable से कहते हैं सॉल्व करने के लिए जो हमने स्टेप्स कहते किए थे, तो वही सारे स्टेप्स हैं, ठीक है ना। चलो जी, कहते हैं जो हमारे पास गिवन कहते हैं इक्वेशन है, जो Heat equation है, वो हमारे पास क्या है u t is equal to alpha square u x x, इसको मैंने इक्वेशन नंबर वन का नेम दे दिया और फिर मैं जो हूँ इसको स्टेप वाइज सॉल्व करूँगी। स्टेप वन जो था Separation of variable का कहते हैं variable method का, वो आप क्या था कि आपने जो है कहते हैं ये जिस फंक्शन के लिहाज से डेरिवेट हुए हुए हैं, ये किस फंक्शन के लिहाज से डेरिवेट हुए हैं, टी के लिहाज से और एक्स के लिहाज से, तो टी और एक्स के लिहाज से मैं एक फंक्शन को डिफाइन कर लेती हूँ जिसको u of x comma t is equal to x of x t of t, इसको मैंने कहते हैं क्वेश्चन नंबर टू का नेम दे दिया। क्वेश्चन नंबर वन जो है वो मेरे पास कहते हैं जो गिवन PDE है उसको मैंने कह दिया, ठीक है ना। अगेन जो स्टेप नंबर टू में हम क्या करते थे कि आप कहते हैं ये जो कहते हैं हमारी जो गिवन PDE है उसमें जो जो चीज़ें हैं उनको हम फाइंड आउट करते थे, यानी कि यू का first derivative with respect to t, u का second derivative with respect to x। तो ये जो है मैंने फाइंड आउट किया u t is equals to x of x t t prime of t, u x x is equals to x double prime of x t of t, ठीक है ना। अच्छा, स्टेप नंबर थ्री में हम क्या करते थे कि ये जो थ्री वाली ये जो कहते हैं हमने वैल्यूज अब फाइंड आउट किया स्टेप नंबर टू में, इसको हम जो है गिवन PDE में पुट करते हैं, ठीक है ना। तो मैं जो हूँ इन वैल्यूज़ को Heat equation में पुट कर देती हूँ, ठीक है ना। तो जब पुट करती हूँ तो मेरे पास क्या आती है, यू टी की जगह पे क्या आता है, x of x into t prime of t is equals to और क्या आएगा आपके पास alpha square into u x x की वैल्यू क्या है, x double prime into T of t. Step number four में क्या करते थे आप, स्टेप नंबर फोर में आप ये करते थे कि कहते हैं वेरिएबल्स को आप कहते पहले जो है सेपरेट करते थे और फिर उनको इंटीग्रेट या सॉल्व करते थे, ठीक है ना, जो भी आप कहते हैं जिस भी मेथड से आप करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैंने वेरिएबल्स को पहले सेपरेट कर लिया है, ठीक है ना, टी और एक्स के लिहाज से। देखें कहते हैं जो डेरिवेटिव है उसको आपने ऑलवेज जो है वो कहाँ पर रखना है, आपने न्यूमरेटर में रखना है और बाकी सारी टर्म्स को आपने कहते हैं डिनोमिनेटर में रखना है। तो मैंने जो है टी प्राइम ऑफ टी जो था वो कहते हैं डेरिवेटिव था वो न्यूमरेटर में रख दिया, और कहते हैं इसके नीचे जो है मैं कहते हैं दूसरी तरफ से क्या ले आई, टी ऑफ टी को भी ले आई और अल्फा स्क्वायर को भी ले आई, क्योंकि उधर जो है मैंने कहते हैं सिर्फ और सिर्फ ऊपर डेरिवेटिव रखना है x double prime of x, ठीक है ना। तो इस इक्वल्स टू ये वाला जो एक्स है ये इधर मल्टीप्लाई और दूसरी तरफ जाकर डिवाइड हो जाएगा। तो देखिए आपके पास ये सेपरेट हो गया। अब जो है हम इस इक्वेशन को कहते हैं आगे सॉल्व करते हैं, ठीक है ना। हमारे पास जो है कहते हैं पिछले सारे स्टेप्स जो है वो कहते हैं हमारे पास सिमिलर है, अभी भी आगे जाके कहते हैं काफ़ी सारे स्टेप्स सिमिलर होंगे, बट जहाँ पे हम इनिशियल कंडीशंस अप्लाई करेंगे सिर्फ वहीं पर डिफरेंस आएगा हीट और wave equation का, ठीक है ना। चले जी, चलो जी, तो मैंने क्या किया, मैंने ये किया कि कहते हैं चूँकि ये दोनों इक्वेशंस क्या थी, कहते हैं इक्वल थी, T prime divided by alpha square t is equal to x double prime divided by x, तो दोनों इक्वल थी, मैंने दोनों को कहते हैं कि इसके इक्वल कर दिया, कांस्टेंट के के इक्वल पुट कर दिया, ठीक है ना। उसके बाद जो है मैंने अलग अलग इनको कर दिया कि आपके पास जो है T prime divided by alpha square t जो है वो भी के के इक्वल है और x double prime divided by x जो है वो भी के के इक्वल है, तो ये मैंने इधर और इधर लिख दिया, ठीक है ना। अब जो है पहले मैं एक को बताती हूँ फिर मैं आपको दूसरे को बताती हूँ, ठीक है ना। तो देखिए x double prime divided by x is equal to k, ठीक है ना। तो अब जो है एक्स को आप दूसरी तरफ ले जाए, x double prime is equal to k into x, और कहते हैं अब जो है आप कहते हैं दूसरी तरफ ले आए कि इधर प्लस हो रहा है, दूसरी तरफ लेकर आएंगे नेगेटिव हो जाएगा, x double prime minus k x is equal to zero, ठीक है ना। अच्छा फिर जो है आपके पास कहते हैं पिछली वीडियो में मैंने ये बताया था कि कहते हैं के की कहते हैं अगर वैल्यू नेगेटिव है, वैल्यू कहते हैं पॉजिटिव है या ग्रेटर देन ज़ीरो है या इक्वल टू ज़ीरो है, तो वहाँ पे जो है आपके पास ट्रिवियल सॉल्यूशंस आ रहे थे। सिर्फ एक ही केस था जहाँ पे आपके पास जो है कहते हैं नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन आ रहा था, और वो केस था k is less than zero, ठीक है ना, के लेस देन ज़ीरो पे। तो मैंने जो है कहते हैं एक वही नॉन ट्रिवियल डायरेक्ट मैंने कह दिया कि नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन के लिए मैं जो है के को कहते हैं माइनस लैम्डा स्क्वायर के इक्वल पुट कर देती हूँ, यानी कि के जो है वो नेगेटिव पुट कर देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे पुट कर दिया के नेगेटिव, तो x double prime plus lambda square into x is equal to zero हो गया आपके पास, ठीक है ना। अब जो है आप इसको ऑक्सिलरी इक्वेशन बना लें इसकी, क्योंकि अब जो है ये आपके पास ऑर्डिनरी differential equation बन गई है आपके पास, इसको आपको सॉल्व करना बड़ा ही आसान होगा, ठीक है। M square plus lambda square is equal to zero, ठीक है ना। लैम्डा स्क्वायर को दूसरे लेकर जाए, m square is equal to lambda square, m की क्या वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस लैम्डा आयोटा। चूँकि कम्प्लेक्स रूट्स आ रहे हैं आपके पास, तो फिर जो है यहाँ पे क्या होगा आपके पास जनरल सोल्यूशन किस तरह का आएगा, x of x is equal to a cos lambda x plus b sine lambda x. अच्छा फिर जो है इसी तरह मैंने दूसरी इक्वेशन को भी सॉल्व किया, t prime divided by alpha square t is equals to t k के, ठीक है ना, इसको भी सॉल्व किया मैंने। ये जो है चूंकि कहते हैं इस फर्स्ट डेरिवेटिव के लिहाज से थी, इसमें मजीद मुझे खपना खपने की ज़रूरत नहीं थी। यहाँ पे जो है मैं जो ऑर्डिनरी differential equation में जो separation of variable वाला मेथड था वो यूज़ करती हूँ।
ठीक है। तो ये कहते हैं चूँकि अब ये जो है कहते हैं जब मैंने इनको सेपरेट कर दिया तो सेपरेट करने के बाद जो है ये अलग अलग ऑर्डिनरी differential equations बन गई, ठीक है ना। तो कहते हैं अब जो है पहले इससे पहले जो स्टेप्स में थी ये कहते हैं ऑर्डिनरी differential equation में कन्वर्ट नहीं हुई थी, वो partial differential equation थी, लेकिन यहाँ पर आके ये ऑर्डिनरी differential equation में कन्वर्ट हो चुकी है। तो यहाँ पे इनको कहते हैं हम ऑर्डिनरी differential equation के लिहाज से सॉल्व करेंगे। जैसे इधर मैंने एम कहते हैं ये ऑक्सिलरी कहते हैं इक्वेशन, ये कहते हैं ऑर्डिनरी differential equation को सॉल्व करने का तरीका है। अच्छा, अब जो है इसको किस तरह हम सॉल्व करेंगे, मैं जो हूँ कहते हैं इस अल्फा स्क्वायर यानी कांस्टेंट को दूसरी तरफ ले जाती हूँ, इधर डिवाइड दूसरी तरफ मल्टीप्लाई हो जाएगा, t prime divided by t is equal to k alpha square, ठीक है ना। इसको कहते हैं इसमें भी वही कंडीशन लगाएंगे, फॉर नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन के लिए आपको के को माइनस लैम्डा स्क्वायर पुट कर देना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने माइनस लैम्डा स्क्वायर पुट कर दिया। तो उसके बाद जो है मैं क्या करूँगी, मैं दोनों साइडों को इंटीग्रेट करूँगी विद रिस्पेक्ट टू टी, ठीक है ना, विद रिस्पेक्ट टू टी मैं इंटीग्रेट करूंगी। तो इसकी कहते हैं इस साइड की डेरिवेशन आज इंटीग्रेशन आ जाएगी L N of t is equals to minus lambda square alpha square t plus c one, ठीक है ना। अब चूंकि मुझे टी चाहिए, मुझे एल एन टी नहीं चाहिए, तो मैं क्या करती हूँ दोनों साइडों पे एंटी लॉग ले लेती हूँ, यानी कि ई ले लेती हूँ, ठीक है ना। तो एक्सपोनेंशियल लूँगी तो ये ई कहते हैं और एल एन कैंसिल हो जाएगा, तो सिर्फ टी बच जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा e raise to power minus lambda square alpha square t plus c one, ठीक है ना। अच्छा, अब कहते हैं ये पावर जो है दो पावर सम हो रही है, तो इस तरह हो जाएगा e raise to power minus lambda square alpha square t into e raise to power c one, ठीक है ना। ई भी कांस्टेंट है, सी भी, सी वन भी कांस्टेंट है, तो e raise to power c one जो है वो एक नया कांस्टेंट आएगा, तो वो जो है मैंने इधर लिख दिया सी, कैपिटल सी। तो t is equal to capital C into e raise to power minus lambda square alpha square t. अच्छा, यहाँ तक तो बड़े ही आसानी से हमने सॉल्व कर लिया। अब जो है आगे मज़ीद हमने क्या करना है, हमने ये करना है कि हमारे पास जो कॉन्स्टेंट्स हैं ए, बी और सी, इनकी वैल्यूज़ भी फाइंड आउट करनी है, क्योंकि अगर हमें ये नहीं पता होगा कि ए क्या है, बी क्या है या सी क्या है, तो हमारे क्वेश्चन सॉल्व करने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसका मतलब है फिर जो है मतलब कि हमने कहते हैं बस एक कहते हैं जनरली हमने बात कर दी है कि इस तरह हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन कहते हैं आगे कहते हैं मज़ीद चलने के लिए आपको कहते हैं मज़ीद जो फाइंड आउट करना होता है उसमें वो है ए, बी और सी। अब कॉन्स्टेंट्स को हमने फाइंड आउट करना है, हमने कहते हैं टी और एक्स तो फाइंड आउट कर लिया, ठीक है ना। मेन टारगेट यही था एक्स और टी फाइंड आउट करने का, लेकिन एक्स और टी में भी जो है ना हमारे पास ए और A B C are missing, ठीक है ना, उनको हम फाइंड आउट करते हैं अब। तो उसके लिए जो हम बाउंड्री कंडीशंस यूज़ करेंगे। अच्छा, तो कहते हैं एक्स ऑफ एक्स और टी ऑफ टी की जो इक्वेशंस हैं उनको आप नंबरिंग दे दें फोर एंड फाइव की, ठीक है ना। अब जो बाउंड्री कंडीशंस को हम यूज़ करते हैं ताकि हम ए और A B C find out कर सकें, ठीक है ना। तो बाउंड्री कंडीशन हमारे पास क्या थी, u of zero comma t is equals to zero. तो कहते हैं हमारे पास कहते हैं अच्छा ये मैंने किस में पुट की है वो भी मैं बता देती हूँ कि आपके पास जो है कहते हैं स्टार्ट में सोल्यूशन जब कहते हैं हम करने लगे थे तो उसमें बिल्कुल स्टार्ट में हमने एक फंक्शन लेट किया था कि u of x comma t is equals to x of x t of t, ये फंक्शन एक हमने लेट किया था, ठीक है ना। तो उसी में ही हमने कहते हैं इधर पुट किया है, ठीक है ना।
कि आपके पास जो है u of zero comma t यानी कि एक्स जो है वो ज़ीरो हो तो आपके पास क्या होगा, x of zero into t of t, ये हमने लिखा है, ठीक है ना, zero is equals to x of zero into t of t, ठीक है ना। तो अब जो है कहते हैं आपके पास जो है ज़ीरो आंसर आने के लिए आपके पास एक्स ऑफ ज़ीरो या टी ऑफ टी में से कोई एक ज़ीरो होगा, लाजमी बात है। दोनों हो जाए तो वो तो फिर कहते हैं अलग ही केस है, लेकिन कहते हैं मिनिमम जो है वो एक ज़ीरो होना लाजमी है। तो मिनिमम जो है वो कहते हैं एक्स ऑफ ज़ीरो कहते हैं ज़ीरो हो सकता है, पॉसिबल केस है, क्योंकि कहते हैं एक्स जो है कहते हैं एक वैल्यू, एक्स की एक वैल्यू यानी कि ज़ीरो पे आपने निकालनी है तो वो पॉसिबल है कि वो ज़ीरो हो, जबकि टी की जो है वो फिक्स नहीं है वैल्यू, यानी कि टी ऑफ टी कोई फंक्शन है वो कहते हैं किसी भी वैल्यू पे कहते हैं आ सकता है, तो वो मतलब कि उसकी डिफरेंट वैल्यूज़ होंगी, सिर्फ ज़ीरो ही नहीं होगी, वो कहते हैं स्पेसिफिकली ज़ीरो नहीं होगा। इसीलिए कहते हैं अग-, अगला भी जो है वो कहते हैं इसी तरह u of one comma t जो है वो ज़ीरो के इक्वल होता है, तो मैंने वन जो एक्स की जगह पे वन पुट किया, u of one comma t is equal to x of one into t of t, ठीक है ना, और u of one comma t किसके इक्वल है, ज़ीरो के, zero is equal to x of one into t of t, ठीक है ना। तो अब जो है यहाँ पर भी वही बात हो गई कि इन दोनों में से कोई एक टर्म जो है वो ज़ीरो के इक्वल होगी, तो एक्स ऑफ वन जो है चूँकि ये फिक्स्ड कहते हैं, अ, पॉइंट होगा, कहते हैं फिक्स्ड फंक्शन होगा एट वन, ठीक है ना, x is equal to one पे, तो वहाँ पे ये ज़ीरो हो सकता है, पॉसिबल ये फंक्शन ज़ीरो हो सकता है, बट टी ऑफ टी जो है वो फिक्स्ड नहीं है, वो डिफ-, कहते हैं चेंज वेरिएबल फंक्शन है, ठीक है ना, टी की वे-, टी की वैल्यू, स्मॉल टी की वैल्यू वेरिएट कर सकती है, तो इसलिए ये कहते हैं पॉसिबल केस नहीं है ज़ीरो के लिए। अच्छा, ये तो हमारे पास आ गया क्या कहते हैं बाउंड्री कंडीशंस का। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा, चलें अब जो है मैंने क्या किया, इन बाउंड्री कंडीशंस जो मैंने कहते हैं बाउंड्री कंडीशंस यूज़ करते हुए मैंने जो एक्स ऑफ ज़ीरो की वैल्यूज़ निकाली थी, एक्स ऑफ वन और एक्स ऑफ ज़ीरो की वैल्यू निकाली थी, तो उसको जो है हम अब यूज़ करेंगे। तो कहते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, ठीक है ना। तो पहले तो एक्स ऑफ ज़ीरो पुट करते हैं, यानी कि तो क्या आ जाएगा a into cos of lambda into zero क्या हो जाएगा cos zero plus b into sine zero, ठीक है ना। तो कहते हैं कॉस ज़ीरो तो वन होता है और साइन ज़ीरो क्या होता है, ज़ीरो हो जाता है। तो आपके पास जो है क्या हो जाएगा, ये वाली टर्म तो ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है ना, और रिमेनिंग जो है ये वन हो जाता है, कॉस ज़ीरो वन हो जाता है। तो आपके पास जो है एक्स ऑफ ज़ीरो किसके इक्वल है, ज़ीरो के is equals to a into one a plus b into zero zero, ठीक है ना। तो आपके पास क्या हो जाएगा, a is equals to zero, आपके पास ए जो है वो ज़ीरो के इक्वल आ गया। अब बी फाइंड आउट करने के लिए हम सेकंड कंडीशन यूज़ करते हैं, यानी कि x of one is equals to zero, ठीक है ना। X of one is equals to zero जब हम करेंगे, यानी कि x of one is equals to a into cos lambda plus b into sine lambda, x की जगह पे आप वन पुट कर दें तो आपके पास क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू चूंकि आपके पास ज़ीरो आपने निकाल चुके हैं तो इधर पुट करेंगे zero is equals to zero into cos lambda, ये कौन सा एक्स ऑफ वन की वैल्यू जो ज़ीरो है, zero is equals to zero into cos lambda plus b into sine lambda, ये जो है ये वाली टर्म ज़ीरो की मल्टीप्लिकेशन की वजह से ये ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है ना। उसके बाद जो आपके पास क्या बच जाएगी, बी इंटू साइन लैम्डा, ठीक है ना, b into sine lambda is equals to zero. अच्छा, इस बात पे हमारी पिछली वीडियो में बहुत कहते हैं हमने डिटेल डिस्कशन की थी, लेकिन इधर फिर से जो है मैं थोड़ा बहुत कहते हैं आपको बता देती हूँ कि अब जो है अगर आप बी को कहते हैं ज़ीरो पुट कर देते हैं कि हम कह देते हैं, जाहिर सी बात है ये कहते हैं बी इंटू साइन लैम्डा, इनमें से कोई एक ज़ीरो होना लाजमी बात है, क्योंकि कहते हैं ये इन दोनों का प्रोडक्ट जो है वो ज़ीरो के इक्वल आ रहा है। तो कहते हैं अगर बी ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है ना, अगर ए भी ज़ीरो है बी भी ज़ीरो हो जाएगा, तो आपके पास जो है कहते हैं एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स का फंक्शन क्या आ जाएगा, ए भी ज़ीरो है बी भी ज़ीरो है, x of x is equal to zero, तो आपके पास जो है तो ट्रिवियल सोल्यूशन आ जाएगा, ठीक है, जिसकी हमें ज़रूरत नहीं थी। हमने पहले दो केसेस रिजेक्ट ही इसीलिए किए थे, कहते जहाँ पे हमने के की वैल्यू, हमने कहते के की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो हो, लेस देन ज़ीरो हो या अगर इक्वल्स टू ज़ीरो, उसमें से दो केसेस हमने रिजेक्ट ही इसलिए किए थे कि उनकी वजह से ट्रिवियल सोल्यूशन आ रहा था, ठीक है ना। तो हमें तो ट्रिवियल सोल्यूशन चाहिए नहीं, हमें नॉन ट्रिवियल चाहिए। तो हमने हमारे पास एक ही पॉसिबिलिटी है कि हम ये कर दें कि बी जो है वो ज़ीरो के इक्वल नहीं है। अगर ज़ीरो के इक्वल नहीं है बी, तो कौन सी टर्म ज़ीरो के इक्वल हो सकती है, साइन लैम्डा ज़ीरो के इक्वल हो सकता है, ठीक है ना। तो sine lambda is equal to zero, lambda is equal to sine inverse of zero, ठीक है ना। तो अब जो है लैम्डा की इधर कहते हैं साइन इनवर्स ऑफ ज़ीरो पे कहते हैं लैम्डा की जो वैल्यूज़ हैं वो कहते हैं n pi is equal to n pi होता है, ठीक है ना। और एन जो है आपके पास क्या है वो one two three up to so on natural numbers का सेट है, ठीक है ना, नेचुरल नंबर से बिलोंग करता है। अच्छा ये जो है आपके पास इधर तक हमने कर लिया, आपके पास ए की वैल्यू आ गई, आपके पास बी की वैल्यू आ गई, बी की वैल्यू नहीं आई, ठीक है, कहते हैं मतलब कि आपके पास जो है क्या आ गया, ये सब कुछ आ गया। अब जो है हम लोग कहते हैं सारी कहते हैं वैल्यूज़ उठाते हैं, ठीक है ना, आ, कहते हैं इधर लैम्डा की वैल्यू आई है हमारे पास, तो इन सबको उठाते हैं और फोर में पुट करते हैं, ठीक है। चलें जी, चलें जी, वो जो हमने ए बी और कहते हैं लैम्डा की वैल्यूज़ हमने निकाली थी, तो हमने उसको कहते हैं मैंने उसको पुट कर दिया फोर में, ठीक है ना। पुट किया तो मेरे पास क्या आ गया, ए की जगह पे ज़ीरो पुट किया और बी की जगह पे, चूँकि कहते हैं हमारे पास कहते हैं लैम्डा की जो वैल्यूज़ थी वो कहते हैं एन नंबर ऑफ वैल्यूज़ आ रही थी, बहुत ज़्यादा वैल्यूज़ आ रही थी, डिफरेंट वैल्यूज़ आ रही थी, तो मैंने इसलिए एन का इस्तेमाल किया है कि आपके पास जो है कॉन्स्टेंट्स भी एन हो सकते हैं, ठीक है ना, एन नंबर ऑफ कॉन्स्टेंट होंगे, सॉल्यूशंस भी, चूँकि आप कहते हैं एन की वैल्यू वन पुट करेंगे डिफरेंट सोल्यूशन आएगा, एन की वैल्यू टू पुट करेंगे डिफरेंट आएगा, एन की वैल्यू थ्री पुट करेंगे डिफरेंट सोल्यूशन आएगा। तो कहते हैं इस तरह जो है कहते हैं आपके पास डिफरेंट सॉल्यूशंस आने का मतलब है कि आपके पास जो है फिर इधर जो है कहते हैं एक्स डिफरेंट आएगा, ठीक है ना। X n of x is equals to कहते हैं ये तो टर्म ज़ीरो हो जाएगी आपके पास, ठीक है ना, is equals to b n sine n pi x, ठीक है ना। लैम्डा एन की मैंने इधर डायरेक्ट वैल्यू लिख दी है एन पाई, ठीक है ना, एन पाई एक्स, ये आपके पास एक्स एन ऑफ एक्स की वैल्यू आ गई। अब जो है हमारे पास एक्स एन ऑफ एक्स की वैल्यू आ गई। सिमिलरली जो है अब आप इसके लिए भी यही करेंगे कि आपके पास जो है अगर एक्स की वैल्यू जो है कहते हैं एक्स के जो सॉल्यूशंस हैं वो एन टाइम्स हैं, तो इसका मतलब है टी ऑफ टी के सॉल्यूशंस भी एन टाइम्स होंगे, ठीक है ना। तो वो भी हम सिमिलरली करके लिख लेते हैं। चलिए जी, ये मैंने लिख दिया है कि टी एन ऑफ टी जो है वो किसके इक्वल है, C n e raise to power minus lambda n का square into alpha square into T, ठीक है ना। लैम्डा एन की मैंने वैल्यू भी पुट कर दी, T n of t is equal C n e raise to power minus n pi alpha, चूँकि इनके लैम्डा एन के ऊपर भी स्क्वायर था, अल्फा के ऊपर भी स्क्वायर था, तो मैंने डायरेक्ट लिख दिया एन पाई अल्फा होल का स्क्वायर इंटू टी, ठीक है ना। ये मैंने कहते हैं मेरे पास दोनों वैल्यूज़ आ गई हैं और इस इन दोनों वैल्यूज़ को मैं उठाऊंगी और वो जो सॉल्यूशन शुरू करने पर मैंने जो सबसे पहली इक्वेशन लिखी थी u of x comma t is equals to x of x into t of t, वहाँ पर जाकर इन दोनों को पुट करूँगी, ठीक है ना। चलें जी, चलो जी, मैंने जो है कहते हैं इक्वेशन नंबर टू जो थी वो कहते हैं उसका नंबर हमने इक्वेशन नंबर टू दिया था, तो उसको जो है मैंने रीराइट भी कर दिया क्योंकि हमारे पास जो है कहते हैं एक्स की वैल्यू और टी की वैल्यू जो थी वो n numbers, n number of solutions आ रहे थे, तो मैंने इसको रीराइट किया u n of x comma t, यानी कि इसके भी solutions n number of solutions आएंगे, is equal to x n of x t n of t, ठीक है ना। तो एक्स एन ऑफ एक्स की जगह पे मैंने एक्स एन ऑफ एक्स की जो वैल्यू डिराइव की थी वो निकाल लिखी, और कहते हैं टी एन ऑफ टी की जगह पे जो मैंने टी एन ऑफ टी की वैल्यू निकाली थी वो लिखी, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया। अब जो है आपके पास दोनों कॉन्स्टेंट जो है इनके B N C N multiply हो रहे हैं, तो इनकी जगह पे मैं कहते हैं एक constant B N C N को मल्टीप्लाई करने के नतीजे में एक कांस्टेंट लिख, चलें जी, तो मैंने बी एन सी एन को मल्टीप्लाई करके एक ही कांस्टेंट लिख दिया a n sine n pi x, ठीक है ना, e raise to power minus n pi alpha whole का स्क्वायर टी। यहाँ पर जो है आपके पास कहते हैं आ गया कहते हैं u n of x comma t, ठीक है ना। अच्छा, अब जो है आपके पास कहते हैं क्या है, ये जो है कहते हैं जब आप एन की डिफरेंट वैल्यूज़ पुट करेंगे आपके पास डिफरेंट सॉल्यूशंस आएंगे, ठीक है ना, तो वो भी कहते हैं u of x comma t के सॉल्यूशंस होंगे। और जब आप कहते हैं उन सारे सॉल्यूशन जितनी भी एन की पॉसिबल वैल्यूज़ आप लिख सकते हैं लिखेंगे, और सॉल्यूशंस जो आएंगे उनको जब आप सम अप करेंगे तो वो भी जो है इसका सॉल्यूशन ही होगा, ठीक है ना। तो हम अब लिखते हैं सुपर पोजिशन प्रिंसिपल के तहत। तो मैंने जो है कहते हैं सुपर पोजिशन प्रिंसिपल यूज़ किया और मैंने कहा कि इन सारे जितने भी पॉसिबल सॉल्यूशंस हैं उनका जो सम है वो भी जो है कहते हैं u of x comma t के इक्वल होगा, वो भी इसका सॉल्यूशन होगा। तो वही लिखा u of x comma t is equal summation n is equal to infinity a n sine n pi x into e raise to power minus n pi alpha whole का स्क्वायर टी, ठीक है ना। अच्छा, फिर जो है कहते हैं आपके पास इधर सॉल्यूशन आ गया। अब कहते हैं जिस तरह हमें एक्स और टी में कहते हैं जब हमने कहते हैं फंक्शंस की वैल्यूज़ निकाली थी तो हमें कहते हैं कांस्टेंट की वैल्यूज़ फाइंड आउट करने की पड़ गई थी कि ए बी सी क्या है वो हम फाइंड आउट कर लें। अब हमने कहते हैं u of x comma t निकाल लिया, तो अब हमें फिर जो है कहते हैं इसी बात की कहते हैं फिक्र पड़ गई है कि ए एन क्या होगा भाई, ठीक है ना। ए एन को हम फाइंड आउट करते हैं, अब इसकी फिक्र में घुलते हैं कि ए एन कैसे आएगा। तो ए एन जो है अगर आप देखें तो आपके पास जो है ये कहते हैं आपके पास फोरियर सीरीज़ बन गई है, फोरियर साइन सीरीज़ और कहते हैं सीरीज़ बन गई है। इसमें जो है आप कांस्टेंट की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए जो है ना, अच्छा उस कहते हैं सॉरी इसको कहते करने से पहले आपने कहते हैं अब जो है कहते हैं बाउंड्री कंडीशंस हमने यूज़ कर ली, हमने सब कर लिया। अब जो हम इनिशियल कंडीशंस हम कहते हैं इधर यूज़ करेंगे। अब चूंकि हमें इनिशियल कंडीशन गिवन नहीं थी, ठीक है ना, तो हम जो है ख़ुद से कहेंगे, सपोज करेंगे कि हमारी इनिशियल कंडीशन क्या है। अगर आपको गिवन नहीं है तो आपने जो है ये वाली इनिशियल कंडीशन यूज़ करनी है कि u of x comma zero is equals to some function of x phi of x, ठीक है ना, इसके इक्वल है, ठीक है ना। ये मैंने कहते हैं इनिशियल कंडीशन में यूज़ करूँगी और कहते हैं मैं इसको इधर पुट करती हूँ, टी को ज़ीरो कहते हैं इस इक्वेशन में जो ये वाली इक्वेशन आई है इसमें पुट करती हूँ मैं, ठीक है ना। तो मेरे पास क्या आएगा, मेरे पास कुछ ही आएगा कि कहते हैं जब जो है मैं इसमें टी को ज़ीरो पुट करूँगी, ठीक है ना, इस इक्वेशन में, तो यहाँ पे टी ज़ीरो होता है, ई की पावर कहते हैं टी ज़ीरो हो जाता है तो ये टर्म मल्टीप्लिकेशन वाली टर्म भी ज़ीरो हो जाएगी, तो ई की पावर ज़ीरो जो होती है वो वन के इक्वल होता है, तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ ये बच जाएगा a n into sine n pi x, ठीक है ना। तो मैंने यही लिख दिया u of x comma zero is equals to summation n is equals to infinity a n into sine n pi x. और आपके पास u of x comma zero जो था वो किसके इक्वल था, इधर आप लिख दें कि फाई ऑफ एक्स के इक्वल था, ठीक है ना, phi of x is equals to this. अब जो आपके पास ये इक्वेशन आ गई, इस इक्वेशन, ये जो आपके पास इक्वेशन है, मैंने आप पिछली इक्वेशन को सॉरी कह दिया था कि वो फोरियर सीरीज़ है, बट दिस इज़ द कहते हैं फोरियर सीरीज़, ये फोरियर सीरीज़ है, इसको कहते हैं, इससे आप कहते हैं ये कहते हैं ए एन की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है ना। अब जो है कहते हैं सब कुछ हो गया, ए एन ने हमें फंसा दिया। अब ए एन की निकालने के लिए अब कहते हैं हम करते हैं फोरियर साइन सीरीज़ लगाते हैं। चलें जी, तो मैंने जो है फोरियर साइन सीरीज़ यूज़ की। फोरियर साइन सीरीज़ को यूज़ करने से पहले मैं कहते हैं क्वेश्चन की तरफ जाती हूँ। क्वेश्चन में जो मैं कंडीशन गिवन थी, एक्स पे जो कंडीशन अप्लाई थी वो क्या थी, एक्स जो है वो ज़ीरो से बड़ा है बट लेस देन वन है, यानी कि ज़ीरो और वन के दरमियान मंडला रहा है ये, ठीक है ना। तो अब जो आपने ए एन फाइंड आउट करने के लिए आप क्या करेंगे, a n is equals to यानी कि constant equals to two divided by this कहते हैं लिमिट, ठीक है ना, ज़ीरो नहीं ये वाली limit, two divided by one, इधर कुछ भी हो, एल हो, टू हो, जो भी हो, डिवाइड कर देंगे उससे। इंटीग्रेशन क्या होगी, ज़ीरो से वन, ठीक है, ज़ीरो से वन। फिर जो है आप क्या करेंगे, इधर जो है आपके पास क्या आएगा, ये वाला जो कहते हैं समीशन है किस फंक्शन के इक्वल है, फाई ऑफ एक्स के, इधर फाई ऑफ एक्स पुट करेंगे, इन टू कहते हैं साइन फंक्शन, जो ये साइन फंक्शन है इधर पुट कर देंगे sine function sine n pi x into ये डी एक्स, ठीक है, इसको इंटीग्रेट करेंगे। इधर जो है कहते हैं आप जो इधर पुट करेंगे वैल्यूज़ आपके पास, कहते हैं इधर जो है हमारे पास फाई ऑफ एक्स गिवन नहीं था, अगर हमारे पास फाई ऑफ एक्स गिवन हो यानी कि इनिशियल कंडीशंस गिवन हो तो आप जो है इसको मजीद आप सॉल्व करके आप एन की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है ना। चूँकि मैं इधर जनरलाइज्ड बातें कर रही थी तो इसलिए मैंने जो है इनिशियल कंडीशन में मैंने कोई मतलब कि किसी स्पेसिफिक कहते वैल्यू के इक्वल नहीं लिखा। अच्छा, तो और मज़ीद कहते हैं एक बात कहते हैं फोरियर साइन सीरीज़ से रिलेटेड अगर मैं आपको रिवाइज़ कराऊँ तो वो ये है कि कहती है आपके पास जो ये दोनों फंक्शंस है फाई ऑफ एक्स और साइन एन पाई एक्स, ये दोनों ऑड फंक्शंस हैं, ठीक है ना। तो आप इनको और कहते हैं जब आप इनको सॉल्व करेंगे तो आपके पास जो है वैल्यूज़ मतलब कि आपने ऑड फंक्शंस के लिहाज से करनी है, यानी कि एन जो है वो आपके पास ऑड होगा इधर, ठीक है ना। तो ये आपके पास Heat equation का सॉल्यूशन है, ठीक है। तो आप करें इसको, ट्राई करें, आप इसको डिफरेंट एग्जांपल्स पे करें, ठीक है। समझ ना आए तो आप मुझे बताएं फिर।